मेरा नाम गुरप्रीत सिंह है, एज तैंतीस है अभी मेरी। मैं ambala से बिलोंग करता हूँ। मैंने मई दो हज़ार तेईस में bariatric surgery doctor Amit Garg से करवाई थी। उससे पहले मेरा वेट एक सौ छियासठ के जी था और मुझे ओ एस ए, हाइपरटेंशन और diabetes की प्रॉब्लम थी। एंड अराउंड आज सिक्स मंथ्स के आसपास हो गए हैं सर्जरी करवाने के बाद। हाइपरटेंशन और diabetes, ओ एस ए तीनों प्रॉब्लम्स पूरी तरह से जा चुकी हैं। हाइपरटेंशन के लिए डेली एक टैबलेट लेता था और diabetes की भी एक ही टैबलेट ले रहा था डेली, प्लस उसके अलावा एक इंजेक्शन मेरे को मंथ में एक बार लगता था diabetes के लिए। वो इंजेक्शन के बाद भी सिक्स पॉइंट नाइन या सेवन पॉइंट ज़ीरो ही आती थी मेरी हमेशा। तो अभी five point four five five point two इसी रेंज में मेरा H B A one C आ रहा है। और मैं चल नहीं पाता था, सीढ़ियाँ चढ़ने में प्रॉब्लम थी मुझे बहुत ज़्यादा, मतलब थोड़ा सा भी चलने में सांस फूल जाती थी। रात को ओ एस ए की वजह से आ, मेरा स्लीप पैटर्न बहुत ख़राब हो गया था, सो नहीं पा रहा था, एक एक घंटे बाद उठना पड़ता था मेरे को। तो उसके अलावा हाइपरटेंशन की वजह से थोड़ी देर बाहर धूप में खड़ा होता था तो एकदम से बी पी मेरा एक सौ अस्सी क्रॉस कर जाता था। अभी मेरे को चलने फिरने में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं दस किलोमीटर कॉन्टीन्यूस वॉक कर सकता हूँ अभी भी। कोई मेडिकेशन नहीं ले रहा मैं, कोई किसी तरह की मेडिकेशन नहीं ले रहा, जस्ट मैं सप्लीमेंट्स ले रहा हूँ अभी अपने मल्टीविटामिन्स, कैल्शियम। सर्जरी के दौरान और सर्जरी के बाद भी मुझे किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम फील नहीं हुई। सारे लोग डराते थे कि नहीं, अपने सिस्टम के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए या कुछ प्रॉब्लम्स हो जाएंगी, वीकनेस आ जाएगी, या मतलब कुछ कई कई लोग तो ये भी बोल देते थे कि साल दो साल में बंदा मर जाता है सर्जरी के बाद, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। मतलब हाँ, सिर्फ एक ही चेंज फील होता है कि मैं पहले से ज़्यादा खुद को एनर्जेटिक फील करता हूँ। और जो मेरी लाइफ थी पहले मैं बैठा बैठा मतलब ओ एस ए की वजह से रात को सो नहीं पाता था, दिन में मैं काम पे बैठा बैठा सो जाता था। अब उस तरह की मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पूरा दिन मैं पूरा मतलब एनर्जी के साथ अपना काम करता हूँ और रात को बढ़िया नींद आती है। मतलब मैं पिछले तीन चार साल में सर्जरी के दस दिन के बाद मेरे को प्रॉपर नींद आनी शुरू हुई थी। तो जैसी नींद मेरे को पिछले चार साल से नहीं आई थी, वो मैंने सर्जरी के दस बारह दिन के बाद मेरे को ऐसी नींद आनी शुरू हो गई थी। और ओ एस ए की प्रॉब्लम भी मेरी दस पंद्रह दिन में ही ठीक हो गई थी। प्रोडक्टिविटी बढ़ गई है मेरी। जैसे कि मैं बता रहा हूँ कि अभी दस किलोमीटर भी मेरे को चलने में कोई दिक्कत नहीं होती। तो जैसे कि कुछ आ, इंडिया के बाहर दूसरी कंट्रीज़ में जाते हैं वहाँ जहाँ पे हमें पब्लिक ट्रांसपोर्ट के बारे में ज़्यादा पता नहीं होता, तो कई बार चलना पड़ता है बहुत ज़्यादा, तो कभी दिक्कत नहीं आई मेरे को। दस दस किलोमीटर बारह बारह किलोमीटर में कॉन्टीन्यूस चलने में भी कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आती, जो पहले बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम थी। मतलब पहले अगर मेरे को दो किलोमीटर चलना पड़ता था तो उसके बाद थक जाता था मैं, काम नहीं कर पाता था पूरा दिन। अभी इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है मेरे को। जल्दी अगर ओबीज़ हैं तो बहुत जल्दी डिसीजन ले लेना चाहिए, बजाय कि बहुत ज़्यादा लेट हो जाए और जो कोमॉर्बिडिटीज़ हैं या कॉम्प्लिकेशंस हैं इतनी ज़्यादा हो जाएँ कि वो सोल्व भी ना हो पाए बाद में भी। जैसे कि किसी को diabetes है तो उसके ऑर्गन्स ख़राब हों उससे पहले पहले ही डिसीजन ले लें कि सर्जरी करा लें, अगर नई लाइफस्टाइल में चेंज कर सकते हैं तो सबसे बढ़िया ऑप्शन है। तो मेरे साथ सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही था कि मेरा लाइफस्टाइल ऐसा था कि मतलब पहले बहुत ज़्यादा वर्कआउट भी नहीं कर पाता था, क्योंकि वेट हो ही इतना ज़्यादा गया था कि जिम में आधा घंटा लगाने के बाद मेरे को उसका दो घंटे बेड पे सोना पड़ता था। अभी ऐसा भी नहीं है, मैं अगर वर्कआउट करता हूँ आधा पौना घंटा एक घंटा तो उसके बाद इजीली अपने काम पे जाता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। को बहुत ज़्यादा इस चीज़ की खुशी है कि मैंने बिल्कुल बहुत सही स्टेप लिया अपनी लाइफ का, और मतलब अपनी लाइफ में मैंने बीस तीस साल ऐड कर दिए हैं। बहुत बढ़िया रहा मेरा एक्सपीरियंस। सबसे मतलब अच्छी चीज़ ये है कि एक्सेसिबिलिटी बहुत वो है, नहीं तो नॉर्मली होता है कि एक्सेसिबिलिटी नहीं हो पाती, उसके बाद सर्जरी के बाद कुछ डाउट्स हैं कुछ हैं तो वो क्लियर नहीं हो पाते हैं बंदे के। ऐसी प्रॉब्लम यहाँ पे मेरे को बिल्कुल भी फील नहीं हुई, मतलब बहुत ईजी। डॉक्टर साहब का पर्सनल नंबर भी है मेरे पास, उनकी टीम से भी कभी भी कांटेक्ट कर सकता था, और कोई भी डाउट छोटे छोटे से क्वेश्चन, सिली सिली क्वेश्चंस के लिए भी मैं कॉल कर लेता हूँ, कई बार मुझे बाद में फील होता है, तो कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई मेरे को उस चीज़ से लेके।